नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे हैं और आप सबों की प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से हो रही है। सेशन की शुरुआत करेंगे पिछले वीडियो के प्रश्न से, जो प्रश्न हमने आपसे पूछा था। यह प्रश्न था कि किस राज्य सरकार ने युवा उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान यानी कि एम युवा शुरू किया है। इसको लेकर डिटेल जानकारी आपको हमने दिया था और आपको बतलाया था। इसका करेक्ट आंसर होगा विकल्प नंबर डी यानी कि उत्तर प्रदेश। कोशिश कीजिए कि जो भी प्रश्न आप लोगों से पूछे जाते हैं आप लोग उसे कमेंट बॉक्स में लिखें और तमाम जानकारी आप वहां पर विस्तार पूर्वक अवश्य लिखें। लिखने से फायदा ये होता है कि चीजों को आप लंबे समय तक याद रखने में सक्षम हो पाते हैं। चलिए सेशन की शुरुआत करेंगे पहले प्रश्न से, लेकिन उससे पहले पुनः आपको दोहरा दूं कि बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स का एक हमारा वार्षिकांक पीडीएफ वन लाइनर फॉर्मेट वाला रिसेंटली लॉन्च हुआ है। आप इसे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर जो आप देख रहे हैं इसी का ये प्रिंट है, इसमें 20 पेज है और लगभग 400 पॉइंट आपको मिलेंगे बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स के 2023 के। वन लाइनर फॉर्मेट में चीज़ों को डिटेल में शामिल किया गया है, जिससे आपकी तैयारी बेहतर होगी। और एक बात यहाँ पर ये ध्यान रखेंगे, जो लोग BPSC Maker ऐप पर कोर्स लिए हुए हैं, ये वाला कोर्स, तो आपके कोर्स में जो मंथली करंट अफेयर्स वाला सेक्शन है उसी के बगल में देखेंगे एक सेक्शन होगा ईयरली करंट अफेयर्स, वहां पर जाके इसे आप प्राप्त करिएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा। जो लोग नहीं ज्वाइन कर पाए हैं तो इस वाले कोर्स को ज्वाइन करके वहां से आप इसे ले सकते हैं। चलिए अब यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं, चलते हैं आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। तो यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न है कि बिहार के किस जिले में 165 करोड़ की लागत से बने सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क का उद्घाटन 13 मार्च 2024 को किया गया है। ये संबंधित है बिहार के भागलपुर से, अतः विकल्प नंबर बी यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा। आप ये ध्यान रखेंगे कि बिहार के भागलपुर जिले के बरारी में 165 करोड़ की लागत से बने सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क का उद्घाटन 13 मार्च 2024 को भारत के उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे के द्वारा किया गया है। ये कब किया गया, किनके द्वारा किया गया, कहाँ किया गया, इसके निर्माण पर कितनी लागत आई है, ये चीजें इस पॉइंट में सम्मिलित है। ध्यान रखेंगे, कई प्रश्न यहाँ से अराइज हो सकते हैं। अगला पॉइंट यहाँ पर है कि यह सॉफ्टवेयर डेवलपर्स और आईटी के क्षेत्र में काम करने वाले बिहार के युवाओं के लिए बेहतर विकल्प है, या फिर यूं कहें मील का पत्थर साबित होगा। मतलब दूसरे जगह भटकने की आवश्यकता नहीं होगी, यहाँ पर वो मतलब बेहतर तरीके से रोजगार पा सकते हैं। और यहाँ पर जो चीजें संचालित की जाएगी वो कहीं ना कहीं बिहार के युवाओं के लिए, खास करके उनके लिए बेहतर साबित होगा। तो ये चीजें यहाँ से आप ध्यान रखेंगे। अगले पॉइंट में कुछ चीजें हमने भागलपुर के बारे में शामिल किया है। दरअसल आप सभी जानते हैं कि बिहार में भागलपुर एक जिला है। बिहार में कुल जिलों की जो संख्या ये 38 है और अड़तीसों जिलों में से बात करें तो भागलपुर उसमें से एक जिला है। साथ ही बिहार में जो 9 प्रमंडल है, 9 प्रमंडल में से भी भागलपुर एक प्रमंडल है, जो कि राज्य का सबसे छोटा प्रमंडल है और इसके अंतर्गत केवल 2 जिले हैं, एक है भागलपुर और दूसरा है बांका।
अच्छा, कुछ समय पहले एक रिपोर्ट आई थी, आपको मालूम होगा पिछले वर्ष 2023 में ये जानकारी हमने दिया था कि भारतीय खाद्य सुरक्षा मानक प्राधिकरण यानी कि एफ एस एस I ने भागलपुर को स्ट्रीट फूड का दर्जा दिया था या, या फिर यूं कहें भागलपुर को स्ट्रीट फूड हब के रूप में चिन्हित किया गया था। तो ये चीजें आपको बतलाई गई हैं। अच्छा, अभी जो हम बात कर रहे थे यहाँ पर नौ प्रमंडल की, तो इसको लेकर एक ट्रिक हमने आपको बतलाया था। ये ट्रिक है पूसा को मुंबा दंपति, एक शब्द है या फिर यूं कहें एक वाक्य है, पूसा को मुंबा दंपति। इसे आप विस्तृत रूप में ध्यान रखेंगे। पू से पूर्णिया, सा से सारण, को से कोसी, मु से मुंगेर, भा से भागलपुर, दौ से दरभंगा, मौ से मगध, पौ से पटना और ती से तिरहुत। ये चीजें आपको बतलाई गई है कई बार, ये आपको मालूम होगा। ये आप ट्रिक के माध्यम से ध्यान रख सकते हैं बिहार के नौ प्रमंडलों को। अच्छा, कितने लोग जानते हैं ये भागलपुर में है? अब आपको ये कमेंट करके बताना है कि ये भागलपुर में जो है ये क्या है, इसे किस नाम से जाना जाता है। देखते हैं कितने लोगों को पता है और आप लोग बताइएगा कितने लोग यहाँ पर इस वीडियो को भागलपुर से देख रहे हैं, तो कमेंट करके हमें जरूर बतलाइएगा। अच्छा, यहाँ पर अभी हम बात कर रहे थे उद्घाटन की, जो अभी हाल ही में सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क का उद्घाटन किया गया है। ऐसे में जो रिसेंटली कई मतलब संस्थान या फिर यूं कहें कई प्लेस का जो उद्घाटन हुआ है, वो चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमने बहुत एकत्रित करके, हालांकि ये जानकारी आपको इसी सीरीज में दिया जा चुका है, लेकिन एक स्लाइड में एक ही जगह आप देखेंगे तो ये आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद होगा, चीज़ें रिवाइज हो जाएगी। देखिए, हमने आपको बतलाया था अगस्त महीने में, आपको ध्यान होगा, बापू परीक्षा परिसर का उद्घाटन कुमरार पटना में किया गया था नीतीश कुमार के द्वारा। ये तिथि थी 23 अगस्त 2023। अगला पॉइंट है बापू टावर, इसका भी उद्घाटन नीतीश कुमार द्वारा किया गया गर्दनी बाग पटना में 4 फरवरी 2024 को। आप यहाँ पर बापू टावर को इस तस्वीर के माध्यम से देख सकते हैं। उसके बाद अगला हमारा है स्टेच्यू ऑफ सोशल जस्टिस, ये 19 जनवरी 2024 को आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं जगन मोहन रेड्डी, या फिर आंध्र प्रदेश में इसका उद्घाटन किया। स्वामीनारायण मंदिर जो कि अबू धाबी में बना है, और आपको ध्यान रखना अबू धाबी जो है संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है। नरेंद्र मोदी द्वारा 14 फरवरी 2024 को इसका उद्घाटन किया गया। इसके अतिरिक्त एक बहुत ज्यादा खबरों में है सुदर्शन केबल पुल या फिर केबल आधारित पुल, जो कि द्वारका गुजरात में इसका उद्घाटन 25 फरवरी 2024 को नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है डॉल्फिन रिसर्च सेंटर का उद्घाटन नीतीश कुमार ने पटना में किया है 4 मार्च 2024 को। और अभी हाल ही में सेला सुरंग का उद्घाटन किया गया 9 मार्च 2024 को नरेंद्र मोदी द्वारा अरुणाचल प्रदेश में। तो ये अभी हाल ही में जो खास करके उद्घाटन किए गए हैं उनमें से ये काफी महत्वपूर्ण है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, निश्चित तौर पर आने वाले समय में यहाँ से हो सकता है कि कोई प्रश्न अराइज हो जाए तो वहां पर एक अंक आपके हाथ में होगा। चलिए आगे चलते हैं अगले दूसरे प्रश्न पे। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से बिहार के किस अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर को गोपालगंज जिला निर्वाचन अधिकारी ने जिले का चुनाव ब्रांड एम्बेसडर बनाया है?
देखिए, इसका करेक्ट आंसर है मुकेश कुमार। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं क्रिकेटर की, तो विकल्प नंबर ए इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा। हालांकि इसमें रामपूजन सहनी को भी शामिल किया गया है, लेकिन हमने यहाँ पर बात किया क्रिकेटर, यहाँ पर जो देख रहे हैं आप प्रश्न में। चलिए आपको बता दूं कि आगामी 18वें लोकसभा चुनाव के मद्देनजर गोपालगंज जिला निर्वाचन अधिकारी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर मुकेश कुमार को गोपालगंज का चुनाव ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। साथ ही राष्ट्रीय कुश्ती खिलाड़ी रामपूजन सहनी को भी इसमें शामिल किया गया है। आप मुकेश कुमार को यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि बिहार के गोपालगंज के रहने वाले हैं। अच्छा, आपको मालूम होगा कि आपके BPSC TRE एग्जाम में रिसेंटली गोपालगंज से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था, जो कि थावे महोत्सव से संबंधित था, और हमने आपको जानकारी दिया था ये थावे महोत्सव का 2023 वाला ग्यारहवां संस्करण था और यहीं से आपके एग्जाम में प्रश्न बना है। वो चीजें आगे हम देखेंगे। फिलहाल गोपालगंज की जो बात हो रही है, यहाँ से एक बात ये भी ध्यान रखेंगे, 2021 में जो खादी के ब्रांड एम्बेसडर थे पंकज त्रिपाठी, ये मूल रूप से गोपालगंज के ही रहने वाले थे और पंकज त्रिपाठी की पहली फिल्म थी रन। आपको मालूम होगा उसमें छोटा सा एक सीन था, वो आप लोगों ने देखा होगा तो आपको याद आ रहा होगा। तो फिलहाल यहाँ से ये बातें ध्यान रखिए। अच्छा, अब बात कर रहे थे हम खादी और हैंडीक्राफ्ट की, तो 2022 में जब बिहार खादी और हैंडीक्राफ्ट के ब्रांड एम्बेसडर पंकज त्रिपाठी, सॉरी पंकज त्रिपाठी नहीं बल्कि मनोज तिवारी थे, तो ऐसे में बीपीएससी एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आपके अराइज हो चुके हैं। लेकिन मौजूदा समय में बिहार खादी और हैंडीक्राफ्ट की जो ब्रांड एम्बेसडर है ये मैथिली ठाकुर है। तो ये चीजें ध्यान रखें। और इसी में एक चीज ये रिलेट कीजिएगा आप लोग कि बिहार या फिर कहें भारत का पहला जो खादी मॉल है ये पटना में गांधी मैदान के पूर्वी छोर पे खुला है। ये चीजें आपको ध्यान रखना है। नीतीश कुमार ने इसका उद्घाटन किया था कुछ समय पहले। अब देखिए यहाँ पर चुनाव आयोग की बात हुई या फिर 18वें लोकसभा चुनाव की बात हुई है, तो ऐसे में कई चीजें आपको बतलाया गया है। आइए उन सभी चीजों को पुनः से देख लेते हैं। दरअसल चुनाव आयोग ने पहली बार 2024 की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, पहली बार 2024 में मतदान करने वाले युवाओं को मतदान के प्रति रुझान बढ़ाने के लिए शिक्षा मंत्रालय के साथ एक समझौता किया या फिर एक अभियान की शुरुआत किया। इस अभियान का नाम है मेरा पहला वोट देश के लिए। ये अभियान की शुरुआत की गई, चुनाव आयोग ने इसके लिए शिक्षा मंत्रालय के साथ समझौता किया। अच्छा, इसके अतिरिक्त चुनाव आयोग ने सचिन तेंदुलकर, जो कि महान क्रिकेटर हुए भारत में, अगस्त 2023 में अपना नेशनल आइकन इन्हें बनाया गया था। हालांकि 2022 में जो नेशनल आइकन की जिम्मेदारी थी वो बिहार के पंकज त्रिपाठी के पास थी। ये चीजें अभी हम डिस्कस कर रहे थे पंकज त्रिपाठी के बारे में, तो उसी कड़ी में ये भी ध्यान रखिए। अच्छा, अगला पॉइंट है कि जनवरी 2023 में चुनाव आयोग ने लोक गायिका मैथिली ठाकुर को बिहार का स्टेट आइकन नियुक्त किया था और फिर अप्रैल 2023 में ट्रांसजेंडर मोनिका दास को। तो ये चीजें यहां से संबंधित है, ध्यान रखिएगा।
चलिए चलते हैं अब यहाँ पर अगले प्रश्न पे। अच्छा, अभी जो हम बात कर रहे थे मैथिली ठाकुर के बारे में यहाँ पर, तो मैथिली ठाकुर को लेकर कई चीजें तो आपको ध्यान रखना ही है। जैसे कि अभी हम चर्चा कर रहे थे ये बिहार खादी और हैंडीक्राफ्ट की ब्रांड एम्बेसडर है, लेकिन इन सब के अतिरिक्त अभी रिसेंटली नेशनल क्रिएटर अवार्ड 2024 जो मतलब दिया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, इसमें मैथिली ठाकुर को लेकर एक पॉइंट ध्यान रखेंगे। यहाँ पर आपको दिख रहा है कि मैथिली ठाकुर को सांस्कृतिक राजदूत ऑफ the year के रूप में चुना गया। मैथिली ठाकुर बिहार के मधुबनी की रहने वाली हैं, ठीक है। तो ये चीजें आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। कंप्लीट सूची है, इसकी चर्चा हम ऑलरेडी कर चुके हैं नेशनल क्रिएटर अवार्ड की, तो आज हम इसे स्किप करते हैं, चलते हैं आगे। तीसरा प्रश्न आपके समक्ष है कि हालिया आई एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में गोल्डन अर्थात सुनहरे लंगूरों की आबादी लगभग कितनी है? ठीक है, रिसेंटली हिम तेंदुआ और तेंदुआ को लेकर आया था, जुलाई 2023 में बाघों को लेकर आया था, तो उसी कड़ी में अब यहाँ पर हम बात करेंगे सुनहरे लंगूर की। तो इस नवीनतम डेटा के आधार पर जो करेक्ट आंसर है यह है विकल्प नंबर ए, यानी कि 7396। अब आइए चीजों को हम देख लेते हैं जो खास करके डेटा है। यहाँ पर पहला पॉइंट है कई संगठनों जैसे कि primate research centre NE India, Assam one विभाग, बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल, सलीम अली पक्षी विज्ञान और प्राकृतिक इतिहास केंद्र और साथ ही साथ कंजर्वेशन हिमालय द्वारा किए गए नवीनतम सर्वेक्षण के अनुसार या फिर नवीनतम सर्वेक्षण में अनुमान लगाया गया कि भारत में गोल्डन अर्थात सुनहरे लंगूरों की जो आबादी है ये लगभग 7396 है। तो ये तो रही बात यहाँ पर ये रिपोर्ट के बारे में, ये ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पर आपको मैं बता दूं जो तस्वीर में आप देख रहे यही है सुनहरे लंगूर या फिर गोल्डन लंगूर। अच्छा, रिसेंटली जो आकलन हुए हैं भारत में बाघों को लेकर, हिम तेंदुआ को लेकर, तेंदुआ को लेकर, गोल्डन लंगूर को लेकर, वो चीजें आगे भी हम आपको बतलाएंगे। फिलहाल यहाँ पर लिखी हुई आप चाहें तो इसे देख सकते हैं। इसके अतिरिक्त एक जानकारी हमने अतिरिक्त आपको दिया था प्रोजेक्ट टाइगर और प्रोजेक्ट चीता के बारे में। आइए उन सभी को हम यहाँ पर अलग स्लाइड में देख लेते हैं। देखिए इसका स्क्रीनशॉट आप जरूर लीजिएगा। सबसे पहली बात करें जो हालिया आकलन है उसके आधार पर जो एग्जाम में आपके प्रश्न अराइज होंगे, ये जो आप यहाँ पर देख रहे हैं बाघों की जो मतलब कह सकते हैं आकलन किया गया पूरे भारत में, तो उसके आधार पर तीन हजार छह सौ बिरासी बाघ है। ये जुलाई 2023 का रिपोर्ट है, आप लोग ऐड कर लीजिएगा। तो सर्वाधिक इसमें से तीन हजार छह सौ बिरासी में से सर्वाधिक मध्य प्रदेश में यहाँ पर सात सौ पचासी। हिम तेंदुआ को लेकर एक रिपोर्ट अभी हाल ही में आई थी, पूरे भारत में हिम तेंदुआ की संख्या 718 बताया गया और इसमें सर्वाधिक लद्दाख में 477। उसका तेंदुआ की संख्या को लेकर एक आकलन हुआ, एक रिपोर्ट आया, पूरे भारत में तेरह हजार आठ सौ चौहत्तर तेंदुआ है, जिसमें सर्वाधिक तीन हजार नौ सौ सात मध्य प्रदेश में, क्योंकि यहाँ पर मध्य प्रदेश में जो वन्य उद्यान है या फिर राष्ट्रीय उद्यान जो है वो अधिक है, तो इसलिए ये ध्यान रखिएगा यहाँ पर इसकी संख्या अधिक इस तरह से रिलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है गोल्डन यानी कि सुनहरे लंगूर। तो अभी हमने बताया तीन हजार, सात हजार तीन सौ छियानवे, जिनमें कि सर्वाधिक असम में है और ये मार्च 2024 का ये रिपोर्ट है, यहाँ पर हमने इंडिकेट भी कर दिया है।
तो ये जो आप यहाँ पर देख रहे हैं तेंदुआ को लेकर, ये जनवरी फरवरी 2024 का ही रिपोर्ट है और बाघों वाला जो है जुलाई 2023 का है। तो ये चीज़ ध्यान रखिए। अच्छा, प्रोजेक्ट टाइगर के बारे में कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं। 1973 में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के कार्यकाल में ये शुरू किया गया था बाघों के संरक्षण के लिए, और इसी दिशा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2022 में 17 सितंबर को अपने जन्मदिन के अवसर पर यह प्रोजेक्ट चीता की शुरुआत किया है। तो ये चीजें आप ध्यान रखिए। अच्छा, इसके अतिरिक्त इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस का भी शुरुआत किया गया है, जो बिल्ली की सात बड़ी प्रजाति है उसके संरक्षण के लिए आप सभी को हमने कई बार इसके बारे में यानी कि इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस के बारे में जानकारी दिया है। चलिए फिलहाल इसे स्किप करते हैं। चौथा प्रश्न है कि किस देश ने हाल ही में देश का पहला लेजर हथियार ड्रैगन फायर नाम दिया गया है, जो कि अभी हाल ही में से लॉन्च किया गया, जो कि एक किलोमीटर दूर से सिक्के जैसे चीज को भी नेस्तानाबूद करने में सक्षम है। यानी कि एक छोटा सा जो सिक्का होता है, मतलब उस आकार का भी कोई चीज है, अगर वो टारगेट सेट कर लेता है तो पूरी तरह से उसे विध्वंस कर सकता है, पूरी तरह से उसे डिस्ट्रॉय कर सकता है। तो अभी हाल ही में ये लेजर हथियार ड्रैगन फायर लॉन्च किया है ब्रिटेन सरकार ने, या फिर यूं कहें ब्रिटेन ने। देखिए ये तिथि है 11 मार्च 2024। तो ब्रिटेन के रक्षा मंत्री ग्रांट शप्स ने एक वीडियो रिलीज करके देश की पहली लेजर हथियार के टेस्ट की जानकारी दी और इस लेजर हथियार का नाम दिया गया है ड्रैगन फायर। और इस तरह की मारक क्षमता वाले हाई पावर ड्रोन आसमान को पार करने में सक्षम है। यानी कि कहने का सेंस यहाँ पर यह है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो किसी भी ड्रोन को आसमान में ही आसानी से मार गिरा सकता है। और विशेषज्ञों के अनुसार यह आने वाले समय में मिसाइल की भी जगह ले सकती है, जैसा कि आप यहाँ पर इस तस्वीर को देख रहे हैं, जैसा यहाँ पर प्रतीत हो रहा है। ठीक है, तो ये एक प्रकार का लेजर हथियार है और पहली बार इसका कह सकते हैं परीक्षण किया गया, या फिर यूं कहें इसे लॉन्च किया गया, इसे नाम दिया गया है ड्रैगन फायर। तो यहाँ से इतनी सारी बातें फिलहाल ध्यान रखिए, कुछ चीजें और भी निकल कर आएगी तो आने वाले समय में हमको बत-, जरूर बतलाएंगे। फिलहाल चलते हैं अगले पांचवें प्रश्न पे। प्रश्न है कि मध्य प्रदेश सरकार हिंदू वर्ष 2081 को गोवंश रक्षा वर्ष के रूप में मनाने की घोषणा की है। बताएं कि यह हिंदू वर्ष किससे संबंधित है। ठीक है, देखिए यहाँ पर संवत जो हमने लिखा है उसी आधार पर यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है, यानी कि हिंदू नववर्ष जो फॉलो किया जाता है वो किस पर आधारित है, या फिर यूं कहें किस संवत पर आधारित है। तो करेक्ट आंसर होगा विकल्प नंबर बी, यानी कि ये विक्रम संवत पर आधारित है। ये चीजें आपको प्राचीन भारत के इतिहास जब आप पढ़ते हैं तो वहां पर आपको पढ़ना पड़ता है, तो ऐसे में ये ध्यान रखिएगा। ये तो इंपॉर्टेंट है ही, 2081 जो हिंदू वर्ष है इसे गोवंश रक्षा वर्ष के रूप में मनाया जाएगा, लेकिन उससे कहीं ज्यादा ये इंपॉर्टेंट है कि हिंदू वर्ष ये जो है ये किस पर आधारित है, तो विक्रम संवत पर आधारित है। चलिए इसको लेकर डिटेल जानकारी हम आपको देते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि वेदों की जो संख्या है वो चार है। सबसे प्राचीन वेद है ऋग्वेद, फिर यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। देखिए इन चारों वेदों की बात करें तो इसका जो एक मूल रहस्य है वेदों में जो चर्चा की गई है या फिर जो वेदों का एक प्रकार से जो कंक्लूजन निकलता है गायों को लेकर, तो वेदों के अनुसार गायों को पवित्र माना गया है। और इस वेदों में ये भी लिखा गया है कि ये वध के बराबर नहीं है। जब प्राचीन भारत आप पढ़ेंगे तो वहां पर इसके लिए एक शब्द का प्रयोग किया गया अघन्य। तो ये कह सकते हैं एक प्रकार से इसका अर्थ ये हुआ कि ये वध के लायक नहीं है। और वेदों के अनुसार गौशाला का संचालन एक प्रकार का पवित्र कार्य है। और इसी दिशा में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने घोषणा किया कि घर घर गौ पालन हो, साथ ही साथ गौशालाएं आत्मनिर्भर होनी चाहिए और राज्य में दूध की गंगा भी बहनी चाहिए। ये घोषणा रिसेंटली की गई और घोषणा के अनुसार गुड़ी पड़वा जो पर्व होता है ये नव वर्ष को एक प्रकार से नव वर्ष के रूप में मनाया जाता है। तो इसी गुड़ी पड़वा पर्व से मतलब इसके प्रारंभ से नव वर्ष को गौ वर्ष के गौ वर्ष के रूप में मनाया जाएगा या फिर यूं कहें गौवंश रक्षा वर्ष के रूप में मनाया जाएगा। और गौवंश रक्षा वर्ष में सर्वश्रेष्ठ गौशाला को भी पुरस्कृत किया जाएगा। तो फिलहाल यहाँ से ये चीजें रिलेटेड है डायरेक्टली, ये ध्यान रखिएगा। अब जो बात कर रहे थे हम विक्रम संवत के बारे में, आइए इसको देखते हैं। यहाँ से भी चीजें आपको ध्यान रखना पड़ेगा। देखिए विक्रम संवत जो कि सम्राट विक्रमादित्य द्वारा इसकी शुरुआत किया गया था। आप यहाँ पर सम्राट विक्रमादित्य को इस तस्वीर में देख सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आगे हम बात करेंगे सम्राट विक्रमादित्य द्वारा इसका जो आरंभ था ये संतावन ईस्वी में किया गया था। अब यहाँ पर सवाल यह है कि इस यही वजह है कि विक्रम जो संवत है, हिंदू विक्रम संवत अंग्रेजी कैलेंडर के वर्ष से संतावन वर्ष आगे चलता है। ठीक है, यही रीजन है क्योंकि इसकी जो शुरुआत हुई थी ये संतावन ईस्वी में हुई थी, यही रीजन है कि ये संतावन वर्ष आगे है। इसीलिए 2024 की जगह अगर अंग्रेजी कैलेंडर की बात करें तो 2024, हिंदू नव वर्ष की बात करें तो दो हज़ार इक्यासी, संतावन वर्ष का इसमें डिफरेंस है। तो ये चीजें ध्यान रखिए। आगे हमने लिखा कि विक्रम संवत जो कैलेंडर है ये चंद्रमा पर आधारित है या फिर यूं कहें चंद्र पर आधारित है। और अंग्रेजी कैलेंडर की तरह इसमें भी बारह माह होते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं गांव में खास करके चैत, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भादव, आश्विन, कार्तिक, मार्ग, मार्गशीर्ष, उसके बाद पौष, माघ, फागुन, ये मतलब बारह महीने हैं हिंदू कैलेंडर के अनुसार। तो ये चीजें विक्रम संवत को लेकर ध्यान रखिए। तो ये यहाँ पर एक पॉइंट ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि चंद्रमा पर आधारित है या फिर चंद्र पर आधारित है। स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिए। चलिए आगे चलते हैं, हम यहाँ पर आगे बात करेंगे छठे प्रश्न के बारे में। तो ये प्रश्न है कि अरुणाचल प्रदेश के तवांग जिले में मनाए गए, यहाँ पर देखिए के नहीं होगा बल्कि यहाँ पर में होगा, तवांग जिले में मनाए गए गौरसम कोरा महोत्सव का संबंध किन दो देशों से है? देखिए ये संबंध है भारत और भूटान से। विकल्प नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आपको बता दूं कि गौरसम कोरा महोत्सव जो है ये भारत और भूटान के बीच अस्थायी दोस्ती का प्रतीक है। साथ ही यह क्षेत्र की सांस्कृतिक समृद्धि को उजागर करने वाला एक महोत्सव भी है। इस वर्ष 2024 में जो इसका आयोजन है ये 7 मार्च से लेकर 10 मार्च 2024 तक अरुणाचल प्रदेश के तवांग जिले के जेमीथांग में किया गया। आप यहाँ पर ये तस्वीर में भी देख सकते हैं, यहीं पर ये इसका आयोजन किया गया है। तवांग एक जिला है अरुणाचल प्रदेश का, यहीं पर जेमीथांग एक स्थान है, यहीं पर ये आयोजित हुआ है, जो कि भारत और भूटान की जो दोस्ती का प्रतीक है। ये मतलब महोत्सव इस प्रकार से आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, अरुणाचल प्रदेश के तवांग के बारे में एक जानकारी हमने रिसेंटली आपको दिया है, रिवाइज हो जाएगा यहाँ पर। इस पहले पॉइंट को देखिए कि अरुणाचल प्रदेश के तवांग और पश्चिमी कामेंग जिले को जोड़ने वाली सेला टनल का उद्घाटन 9 मार्च 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। यह दुनिया के सबसे ऊंचाई लगभग 13,000 फीट पर बनी सबसे लंबी सुरंग है। और साथ साथ यहाँ पर अगला पॉइंट है कि सेला दर्रे पर बने इस डबल लेन सुरंग की जो लंबाई है ये ग्यारह दशमलव आठ चार किलोमीटर है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी नींव वर्ष 2019 में रखी थी। सेला टनल के बारे में ये चीजें यहाँ से आपको ध्यान रखना है। और ऐसी ही एक जानकारी हमने अटल सुरंग के बारे में कल वाले वीडियो में आपको दिया था, ये चीजें आपको याद होगी। अगर आपने नहीं देखा तो उसका PDF फाइल आप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा एप्लीकेशन से, वहां से ये चीज़ों को आप बेहतर तरीके से प्रिपेयर कर पाएंगे। और ये वीडियो सीरीज अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। रिसेंटली कई महोत्सव पूरे भारत में जो मनाए गए हैं वो कंप्लीट सूची यहाँ पर आप देख सकते हैं। 2024 को लेकर जो खास करके महोत्सव है वो यहाँ पर हमने इस स्लाइड में सम्मिलित किया है। 2024 का जितना भी महोत्सव है ये यहाँ पर आप क्लियर देख सकते हैं। और महोत्सव से संबंधित एग्जाम में प्रश्न बनते हैं, आप यहाँ पर देखेंगे 2023 में जो बिहार में जो महोत्सव आयोजित हुए हैं या फिर यूं कहें जो बिहार में हालिया महोत्सव आयोजित हुए हैं 2023 में खास करके, उसमें से ये जो थावे महोत्सव को लेकर जानकारी हम दे रहे थे गोपालगंज से संबंधित है, ये इसका ग्यारहवां संस्करण था। ये आपके BPSC TRE एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछा जा चुका है, तो ये चीजें ध्यान रखिएगा, निश्चित तौर पर आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अच्छा, पक्षी महोत्सव को लेकर एक बात मैं आपको बता दूं, जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे एक जगह हमने लिखा है नागी पक्षी महोत्सव, जो कि नागी पक्षी आश्रय जमुई में ये 17 से 19 फरवरी 2024 को मनाया गया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीवीआई आप इसे मतलब प्रश्नों की श्रेणी में रख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखेंगे। ये पक्षी महोत्सव जो कलरव जो मनाया जा रहा है बिहार में, एक प्रकार से देखा जाए तो आप इसका दूसरा संस्करण कर सकते हैं। इसका पहला संस्करण 2021 में नागी नकटी पक्षी अभ्यारण्य में आयोजित हुआ था। तो ये चीजें यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 15 से 17 जनवरी 2021 को नागी नकटी जमुई में ये आयोजित हुआ था, पहला संस्करण था पक्षी महोत्सव कलरव का। तो ये चीजें आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे अगला सातवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय नाविक अर्थात सेलर ने स्पेन में आयोजित यूरोपा कप में स्वर्ण पदक जीता है? देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है ये है विष्णु सरवनन, यानी कि विकल्प नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा, विष्णु सरवनन। देखिए यहाँ पर आपको बता दूं कि भारतीय नाविक विष्णु सरवनन ने 10 मार्च 2024 को स्पेन के मलोर्का में आयोजित यूरोपा कप 2024 सेलिंग प्रतियोगिता में पुरुषों की वन पर्सन डिंथी जो कैटेगरी है, इस कैटेगरी में उन्होंने स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। ये यहाँ पर ध्यान रखेंगे। और इस जीत के साथ विष्णु सरवनन ने पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए भी क्वालिफाई कर लिया। अच्छा, एक चीज यहाँ पर ध्यान रखेंगे, सरवनन अगर हम बात करें विष्णु सरवनन की, लगातार ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले वे पहले भारतीय नाविक बन गए हैं। और उनके बारे में एक उपलब्धि यह भी है कि पिछले साल जो हांगझू में एशियाई खेल आयोजित हुआ था, ये इसका उन्नीसवां संस्करण था। अगर बात करें एशियाई खेलों की तो ये इसका उन्नीसवां संस्करण था और यहाँ पर इन्होंने कांस्य पदक जीता था। तो ये चीज़ ध्यान रखिए, उनकी जो उपलब्धि है ये आ, कह सकते हैं ओलंपिक में लगातार क्वालिफाई करने वाले या फिर इस तरह से जो चीज़ें हमने लिखा है, ये पहले भारतीय नाविक बने, इस कैटेगरी की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। अगले पॉइंट में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट है, जैसे कि सत्रह नेट अंकों के साथ इस रेस में वे शीर्ष पर रहे। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर विष्णु सरवनन की। हालांकि नीदरलैंड के विलियम वियरशेमा जो कि रजत पदक उन्हें मिला, ये भी इतने ही पॉइंट के साथ मतलब पदक तालिका में थे, लेकिन विष्णु सरवनन को तकनीकी आधार पर, देखिए दोनों का अंक समान था, लेकिन तकनीकी आधार पर भारत के विष्णु सरवनन को विजेता घोषित किया गया और उन्हें स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया। जबकि अगर हम बात करें कांस्य पदक की तो ऑस्ट्रेलिया के लॉसन मैक मैक ओले ने बाईस नेट अंकों के साथ कांस्य पदक अपने नाम किया। तो ये यहाँ पर ध्यान रखिए। उसके बाद यहाँ पर अगले पॉइंट पे हमने एक अतिरिक्त अतिरिक्त जानकारी इसके आयोजन से संबंधित लिखा है कि real club nautic port de Pollenca द्वारा आयोजित इस इवेंट में तीन सौ चौंतीस नाविकों ने भाग लिया था। ये यहाँ पर ध्यान रखिए, पूरे दुनिया से तीन सौ चौंतीस नाविकों ने इसमें भाग लिया था। चलिए चलते आगे अगले प्रश्न पे। अगला हमारा आठवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन हाल ही में हरियाणा के नए मुख्यमंत्री बने हैं? देखिए हरियाणा के नए मुख्यमंत्री अभी बने हैं नायब सिंह सैनी, यानी कि विकल्प नंबर बी यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा। आपको बता दूं कि 12 मार्च 2024 को तत्कालीन मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर द्वारा मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद हरियाणा के बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष नायब सिंह सैनी राज्य के नए या फिर यूं कहें ग्यारहवें प्रधान ग्यारहवें मुख्यमंत्री बने हैं। ये यहाँ पर ध्यान रखिए, नायब सिंह सैनी, नायाब नहीं बल्कि नायब होगा, यहाँ पर आप लोग सुधार कर लीजिए, नायब सिंह सैनी होगा। और ये ध्यान रखेंगे कि भाजपा के मनोहर लाल खट्टर 26 अक्टूबर 2014 से 12 मार्च 2024 तक हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे थे। ये दसवें मुख्यमंत्री थे एक प्रकार से देखा जाए तो। ग्यारहवें मुख्यमंत्री अभी कौन बने हैं तो नायब सिंह सैनी बने हैं। अगला पॉइंट यहाँ पर हरियाणा को लेकर है। एक अलग प्रदेश के रूप में हरियाणा की जो स्थापना हुई थी ये एक नवंबर 1966 को हुई थी और इसी तिथि को भगवत दयाल शर्मा हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री बने थे। आप यहाँ पर इस तस्वीर में जो देख रहे हैं ये हरियाणा का राजकीय चिन्ह है, एक सर्किल बना है और साइड में जो आप देख रहे हैं ये पत्तियों से सुसज्जित है और बीच में कमल का निशान है और इसके ऊपर जो अशोक स्तंभ है वो दर्शाया गया है। ये हरियाणा का राजकीय चिन्ह है, ध्यान रखिएगा, एग्जाम में प्रश्न अराइज हो सकते हैं।
हरियाणा के बारे में कुछ बेसिक से पॉइंट आपको ध्यान रखना है, जैसे कि इसकी जो राजधानी ये चंडीगढ़ है। यहाँ का अगर हम राजकीय पशु की बात करें तो काला हिरन, राजकीय पक्षी की बात करें तो ब्लैक फ्रेंकोलिन, जिन्हें आप यहाँ पर तस्वीर में देख सकते हैं, ये हरियाणा के राजकीय पक्षी हैं। राजकीय वृक्ष है पीपल, राजकीय फूल है कमल फूल, जैसा कि यहाँ पर ये जो हरियाणा का राजकीय चिन्ह है उसमें भी आपको दिख रहा है। राजकीय खेल है कुश्ती। तो ये रही बात हरियाणा के बारे में बेसिक से पॉइंट जो खास करके इंपॉर्टेंट है। कई बार यहाँ से भी चीजें मतलब किसी भी राज्य को लेकर पूछे जाते हैं। ऐसी ही जानकारी हमने बिहार से भी संबंधित आपको दिया था। एक बार पुनः से ध्यान रखिए, बिहार का जो राजकीय पक्षी है ये है गोरैया, और 20 मार्च को गोरैया दिवस मनाया जाता है। और 2023 में जो विश्व गोरैया दिवस 20 मार्च को मनाया गया, इसका थीम था आई लव स्पैरो। राजकीय पशु है बैल, राजकीय वृक्ष है पीपल, राजकीय फूल है गेंदा। अच्छा, यहाँ पर जो आप देख रहे थे राजकीय वृक्ष हरियाणा का भी ये पीपल ही है और बिहार का भी पीपल ही है। राजकीय खेल है कबड्डी, जबकि हरियाणा का राजकीय खेल के बारे में हमने बताया ये है कुश्ती, ये ध्यान रखिए। कबड्डी की बात करें तो कबड्डी जो है ये बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल है, ये आप यहाँ पर नोट करेंगे, कबड्डी बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल है। अच्छा, बिहार का अगर हम राजकीय फीस की बात करें यानी कि राजकीय मछली की बात करें तो ये क्या है? मांगुर मछली बिहार की राजकीय मछली है। तो ये बेसिक से पॉइंट बिहार को लेकर ध्यान रखिए। अच्छा, बिहार की स्थापना जो हुई थी ये 22 मार्च 1912 को पश्चिम बंगाल से अलग होकर भारत के 12वें राज्य को, के रूप में हुई थी और 2023 में इसका 111वां स्थापना दिवस मनाया गया, जिसका निर्धारित थीम था युवा शक्ति बिहार की प्रगति, जो कि बिहार सरकार की जो महत्वाकांक्षी योजना है सात निश्चय, उसी में ये निहित है, ये ध्यान रखिए। 2024 में 22 मार्च को इसका 112वां स्थापना दिवस मनाया जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि हाल ही में 12 मार्च 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात की साबरमती के पास किस आश्रम का औपचारिक उद्घाटन किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा कोचरब आश्रम, यानी कि विकल्प नंबर ए। देखिए हाल ही में ये तिथि आपको ध्यान रखना 12 मार्च 2024 को भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जो कि भारत के 15वें प्रधानमंत्री हैं और साथ ही साथ स्वतंत्र भारत में जन्मे भारत के इतिहास के पहले प्रधानमंत्री हैं, जिनका जन्म स्वतंत्र भारत में हुआ है। तो कुल मिला के बात यहाँ पर यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साबरमती आश्रम का दौरा किया था और यहीं पर उन्होंने कोचरब आश्रम, कोचरब आश्रम का भी उद्घाटन किया, जो आप यहाँ पर इस तस्वीर में देख सकते हैं। हालांकि ये पहले इसकी स्थापना हो चुकी थी, इसमें कुछ चीजें कर सकते हैं, एक प्रकार से एक प्रकार से मॉडिफिकेशन किया गया, इसे मतलब बेहतर बनाया गया पहले से, तो यही एक प्रकार से आप देख सकते हैं इसका उद्घाटन किया गया है। दरअसल इसकी स्थापना जो हुई थी महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद 25 मई 1915 को किया था, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आप जो फिनिक्स फर्म देख रहे हैं या फिर फिनिक्स आश्रम देख रहे हैं, ये दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा स्थापित ये पहला आश्रम था। उसका जो वर्धा आश्रम देख रहे हैं ये भी महात्मा गांधी से ही संबंधित है, जो कि ये महाराष्ट्र में है। और सदाकत आश्रम जो आप यहाँ पर देख रहे हैं ये पटना में है, ठीक है, ये महात्मा गांधी से संबंधित नहीं है।
तो एक प्रकार से देखा जाए तो ये राजेंद्र प्रसाद से आप कह सकते हैं ये संबंधित है। ठीक है, राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति हुए थे। अच्छा, अब यहाँ पर आगे हम बढ़ते हैं, कुछ पॉइंट इससे संबंधित है। कहा जाता है कि यह भारत में, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कोचरब आश्रम के बारे में, तो कोचरब आश्रम भारत में महात्मा गांधी द्वारा स्थापित पहला आश्रम था। हालांकि 17 जून 1917 को इस आश्रम को साबरमती के तट पर एक बंजर भूमि पर स्थानांतरित कर दिया गया था। और आप ये ध्यान रखेंगे कि 12 मार्च को ही 1930 में महात्मा गांधी ने नमक सत्याग्रह के लिए अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से अपनी दांडी यात्रा शुरू की थी। ये यहाँ पर नोट करने योग्य है। दांडी यात्रा से संबंधित कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं। और इसके साथ ही सविनय अवज्ञा आंदोलन भी शुरू किया गया और लोगों से ब्रिटिश हुकूमत को टैक्स अदा न करने की सलाह दी गई और ऐसा मतलब कह सकते हैं, मतलब बातें कही गई थी महात्मा गांधी के द्वारा। तो ये चीजें फिलहाल यहाँ से संबंधित है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। अगला 10वां प्रश्न प्लेयर ऑफ द मंथ से संबंधित है। हर मंथ हम आपको ऐसी जानकारी देते हैं। इसी कड़ी में अगला प्रश्न है, फरवरी 2024 के लिए ICC player of the month पुरुष किसे चुना गया? पुरुष कैटेगरी की हमने यहाँ पर प्रश्न में बात किया है, तो करेक्ट आंसर होगा यशस्वी जायसवाल, जो कि भारत के हैं। विकल्प नंबर सी करेक्ट होगा। देखिए, फरवरी 2024 के लिए ICC player of the month भारतीय बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल को चुना गया। आप यहाँ पर यशस्वी जायसवाल को तस्वीर में देख सकते हैं। जबकि महिलाओं की कैटेगरी में ऑस्ट्रेलिया की एनाबेल सदरलैंड को प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया। आप यहाँ पर एनाबेल सदरलैंड को देख सकते हैं। देखिए, ICC player of the month जनवरी 2024 को लेकर हमने जानकारी आपको दिया था। ये पुरुष कैटेगरी में सामिर जोसेफ को चुना गया, महिला कैटेगरी में एमी हंटर को। देखिए यहाँ पर आप ये ध्यान रखें, एमी हंटर आयरलैंड की है, जबकि पुरुष कैटेगरी वाला थोड़ा आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जब से ये ICC player of the month की शुरुआत हुई थी तो इसके इतिहास में वेस्टइंडीज के ये पहले पुरुष क्रिकेटर हैं सामर जोसेफ, जिन्हें प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया है। तो इस लिहाज से ये इंपॉर्टेंट है। इससे पहले दिसंबर 2023 को लेकर हमने जानकारी दिया था कि पुरुष कैटेगरी में पैट कमिंस ऑस्ट्रेलिया के और महिला में भारत के दीप्ति शर्मा चुनी गई थी प्लेयर ऑफ द मंथ. देखिए 2023 में शुभमन गिल एक ऐसे क्रिकेटर बने भारत के जो कि एक वर्ष में दो बार, एक तो जनवरी और सितंबर 2023 में प्लेयर ऑफ द मंथ चुने गए। यहाँ पर जनवरी वाले में आप देख सकते हैं शुभमन गिल और सितंबर वाले में देखिए यहाँ पर भी आपको दिखेगा। ये कंप्लीट सूची 2023 वाला प्लेयर ऑफ द मंथ का है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। साथ ही साथ दिसंबर के बाद यानी कि जनवरी से लेकर दिसंबर यहाँ पर है और उसके बाद से दिसंबर के बाद से फिर जनवरी स्टार्ट हुआ 2024 वाला, वो यहाँ पर सूची है। ये भी अपडेट होता रहेगा, आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए रिसेंटली क्रिकेट के बारे में जो क्रिकेट प्रतियोगिता आयोजित हुई है, खास करके जो क्रिकेट से संबंधित है, जैसे कि Nagesh trophy, Duleep trophy, Syed Mushtaq Ali trophy, Deodhar trophy, ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक तो ये इंपॉर्टेंट है ही ये क्रिकेट से संबंधित है, दूसरा ये इंपॉर्टेंट है कि 2023 या फिर 2024 में जो प्रतियोगिता आयोजित हुई किस खिताब ने, मतलब किस टीम ने इस खिताब को अपने नाम किया है, वो चीज़ें इस स्लाइड में है। वीडियो को थोड़ा सा पॉज कर लीजिए, आप इसे पढ़ लीजिए या फिर स्क्रीन शॉट ले लीजिए। हालांकि ये जानकारी हमने दिया है तो इसलिए यहाँ पर आज हम आपको नहीं बताएंगे, इसे स्किप करते हुए चलते हैं अगले प्रश्न पे। प्रश्न के हाल ही में 12 मार्च 2024 को स्वामी राधा कृष्ण राधा कृष्ण बल्कि रामकृष्ण परमहंस की एक सौ नवासीवीं जयंती मनाई गई। बताएं कि उनका मूल नाम क्या था। विकल्प होगा गदाधर, जो विकल्प है इसका करेक्ट आंसर होगा गदाधर चट्टोपाध्याय। विकल्प नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है। देखिए हाल ही में 12 मार्च 2024 को स्वामी रामकृष्ण परमहंस की एक सौ नवासीवीं जयंती मनाई गई। उनका मूल नाम था गदाधर चट्टोपाध्याय, जो कि आप यहाँ पर ये तस्वीर में देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि मतलब ये पूछा जाए कि एक सौ नवासीवीं जयंती मनाई गई, बल्कि यहाँ पर उससे कहीं ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है उनका मूल नाम क्या है। तो गदाधर चट्टोपाध्याय उनका मूल नाम है। उनका जन्म 18 फरवरी 1836 को पश्चिम बंगाल के कामारपुर में हुआ था। 50 वर्ष की आयु में 16 अगस्त 1866 को कोलकाता में उनकी मृत्यु हुई। तो रामकृष्ण परमहंस स्वामी विवेकानंद के गुरु माने जाते थे। ये पॉइंट आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं पहले। अच्छा, विकल्पों पर यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, स्वामी विवेकानंद की जो हम बात किए हैं तो नरेंद्र नाथ दत्त स्वामी विवेकानंद का मूल नाम है। जबकि बात करें हम मूल शंकर की, तो मूल शंकर आपको कमेंट करके बताना है ये किनका मूल नाम है। इसके बारे में रिसेंटली हमने आपको जानकारी दिया है। अब महेश दास की बात करें तो बीरबल का मूल नाम था महेश दास। मूल शंकर एक आसान सा प्रश्न है, मतलब इस तरह के आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। किनका ये मूल नाम है मूल शंकर, आप हमें कमेंट करके बताएंगे। चलिए अगला बारहवां प्रश्न है कि किस भारतीय लेखक हाल ही में जलवायु परिवर्तन संकट को उजागर करने के लिए इरास्मस पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। करेक्ट आंसर होगा अमिताभ घोष, यानी कि विकल्प नंबर सी। इसी चीज को यहाँ पर लिखा गया है कि इन्हें अमिताभ घोष को यह सम्मान दिया गया इरास्मस पुरस्कार 2024 का, और उन्हें यह पुरस्कार नीदरलैंड के प्रीमियम इरास्मियानम फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया गया है। ठीक है, तो ये चीजें यहाँ से ध्यान रखें। अच्छा, जो छात्र बीपीएससी एग्जाम की प्रिपरेशन में लगे हैं, आप लोग एप्लीकेशन के माध्यम से इस वाले कोर्स को ऐप पर जाके, BPSC Maker ऐप पर जाके प्राप्त कर सकते हैं। वहां पर जो चीजें आपको दिख रही है स्क्रीन पर, वो चीजें आपको मिल जाएगी। इसी में आपका टेस्ट सीरीज आदि इंक्लूडेड है। ये वाला प्रोमो कोड अप्लाई कीजिएगा BPSC 70 और महज तीन सौ निन्यानवे रुपये में तमाम मटेरियल, इसी कोर्स में आपका करंट अफेयर्स भी इंक्लूडेड होगा और जो कि डेली बेसिस पर आपको मिलेगा, वो तमाम चीजें इससे प्राप्त कर सकते हैं। चलिए आज की इस वीडियो का प्रश्न है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार में कार्बन उत्सर्जन में कमी की रणनीतियों पर मसौदा रिपोर्ट जारी किया है और रिपोर्ट के अनुसार कब तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है, यानी कि कब तक का नेट जीरो का लक्ष्य रखा गया है। तो विस्तृत तौर पर कल वाले वीडियो में हमने आपको जानकारी दिया है, कमेंट बॉक्स में आप लोग जाएंगे और वहां पर कमेंट करके हमें बताएंगे। और वीडियो को समाप्त करने से पहले आज की इस वीडियो का टारगेट हम आपको दे रहे हैं 700 लाइक का। अगर आपको लगे कि इस वीडियो सीरीज से आपकी हेल्प हो रही है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।